दोस्तों, आज हमारी एक्सरसाइज 10.1 से question number 14, find the cost of fencing a rectangular park of length 175 metre and breadth कितनी है 125 metre at the rate of 12 per metre. देखो वहाँ हमारे पास पहले <clears throat> थर्ड क्वेश्चन नंबर 13 में स्क्वायर था, यहाँ क्या आ गया हमारे पास रेक्टेंगल आ गया। ये रेक्टेंगल जिसकी टू साइड इक्वल होती, ये रेक्टेंगल है, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है 175 मीटर और ब्रेथ कितनी दे रखी है 125 मीटर। ये भी 175 हो जाएगी क्योंकि टू साइड इक्वल होती है, और ये भी 125 हो जाएगी। अब जो हम fencing करें इसके भी चारों तरफ हमें क्या करनी है, बाड़ बनानी है, fencing करनी है, तार वार लगानी, तार लगानी है चारों तरफ। तो इसका जो खर्च आ रही है, कॉस्ट आ रही है हमारी कितनी आ रही, 1 मीटर पे आ रही है हमारी 12 रुपीज। कितना लग रहा है हमारा 1 मीटर पे 12 रुपीज। इसके लिए हमें पूरा मेजर करना पड़ेगा इसको टोटल, तब हमें कॉस्ट का पता लगेगा टोटल कॉस्ट क्या आ गई हमारी। तो इसके लिए हमारा आएगा पैरामीटर, पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है, क्या होता है टू एल प्लस बी। देखो दो लेंथ होती, दो ब्रेथ होती, L two L plus B. अब पैरामीटर टू, लेंथ कितनी है 175 मीटर है और ब्रेथ कितनी है 125, ठीक है। अब पैरामीटर प्लस को 5 और 5 कितना होगा 10 होगा, 7 और 2 9, एक कैरी 10, 1 1 2, एक कैरी थी 3 और ये बाहर से 2। अगर मैं इसको इंटू करूं तो कितना 600 हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा 600 मीटर। ये तो हमारा मेजर करके निकला। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक मेजर करूं, अब मुझे कॉस्ट ऑफ, कॉस्ट ऑफ fencing, अगर मैं fencing लगाऊं तो उसकी कॉस्ट मुझे दे रखी ट्वेल्व रुपीज़ पर मंथ, पर एक मीटर पे ट्वेल्व पर मीटर, ठीक है, ट्वेल्व रुपीज़ पर मीटर, एक मीटर पे कितना है 12, तो 600 पे कितना है, तो कॉस्ट ऑफ टोटल कॉस्ट कितनी है, टोटल कॉस्ट ऑफ fencing कितना है twelve into six hundred, twelve six जा कितना होता है, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, वन सेवन, ये दो जीरो कितना आएगा हमारा सेवन थाउजेंड ट्वेंटी रुपीज आएगा। कितना आएगा seven thousand two hundred rupees. Okay, thank you.